नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, एक और नए आइडिया के साथ। तो गाइस सर इस वीडियो में मैं कुछ अपने टास्क कंप्लीट करूँगा। एक, दो, तीन, पता नहीं कितने जितने होंगे, देख लियो। सबसे पहले तो यार मेरे पास एक बैट रखा हुआ है, टूटा हुआ, ठीक है? उसकी हत्ती निकल गई, उसे चिपकाऊँगा क्योंकि मुझे उसके लिए जो है ना, बाद में स्टिकर भी बनाने हैं तो इस वजह से अपना बैट निकालते हैं। इसी में रखा है, इसी में रखी रहती हैं ज़्यादातर टूटी हुई चीज़ें या फिर जो अबंडन हो जाती हैं। ये रखा है उसी में हमारा बैट। अब इसकी हत्ती कहाँ है? ये रही भाई हत्ती भी। इल्यूजन क्रिएट हो रहा है यार, इतनी सारी चीज़ें मैं देख रहे हूँ, सामने ही रखी है आंखों के। गाइस अपना बैट निकल आया, अब इसे चिपकाने के लिए थोड़ा सा साफ करना पड़ेगा। तो अब इसके लिए एक कपड़ा और साथ में फेविकोल भी ले लिया यार, क्योंकि चिपकाने की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो हाथ ही चिपका भी दूंगा। चलो भाई, तो फिर शुरू करते हैं अपने बैट को ठीक करना। अब यार कायदा तो ये कहता है कि ये इस बैट में जो है ना नई ही हत्ती लगनी चाहिए, क्योंकि ये हत्ती गई टूट, ये देखो पूरी तरीके से। तो लेकिन गाइस हम कायदे से नहीं चल रहे, हम इसे ही लगाएंगे अभी फिर से एक बार और। जब आपका टूटेगी तब देखूँगा। धूल लगी हुई है, ग्लू लगी हुई है यार, ये तो वो लगा हुआ दिखे शायद, मैंने इसे पहले भी चिपकाया था शायद, एरल्डाइट। चलो तो यार साफ़ सफाई अपनी जारी है अच्छी तरीके से, बस धूल ही है और कुछ ज़्यादा कुछ नहीं लगा हुआ इस पर। और यार मुझे कमेंट आ रहे थे कि भाई कोई ग्रिप बनाओ जो कि बिना उसकी बनी हुई हो, ट्यूब की। अब यार ऐसी कैसी ग्रिप बना सकता हूँ मैं यार, कम से कम कुछ तो चाहिए ही। फिर मैंने बाई चांस किसी और चीज़ की बना दी तो आप बोलोगे कि गाइस एक ट्यूब बनाओ जो उस चीज़ की ना हो। यार ऐसा थोड़ी होता है यार। बाकी मैं फिर भी कोशिश करूँगा इसमें कुछ अलग तरीके से लगाऊँ। यार पेचकस से निकलेगी बढ़िया अंदर की धूल। और यार आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं ये काम स्टूडियो में क्यों नहीं कर रहा, तो भाई इसका सिंपल सा आंसर ये है, स्टूडियो का जो इन्वर्टर है ना या बैटरा, वो डाउन हो चुका है, बस थोड़ा बहुत ही है मोबाइल मोबाइल चार्ज करने लायक का हो रहा है। तो इस वजह से गाइस एक बार इसकी हत्ती को फिट करके देखूँगा, उसके बाद चिपकाऊँगा। अब यार फिट करने के लिए चाहिए हथौड़ा। हत्ती भी यार बीच में ही छोड़ के चली गई यार, टूटती तो पूरी टूटती। गाइस वैसे इस तरीके से लकड़ी हूँ ठोकना नहीं चाहिए, स्पेशली अगर तुम्हारा बैट हो तो, क्योंकि उसमें गद्दा पड़ सकता है। बहुत ही प्यार से खेलने की चीज़ है और मैं गाइस प्यार नहीं कर रहा हूँ। ठीक है फिर यार ऐसे चिपकाते हैं। ये रहा हमारा फेविकोल। अब फेविकोल को जो है अच्छे तरीके से पोत के लगाऊंगा, पेचकस से लगा दूँ यार, बाद में पेचकस को साफ कर दूँगा।
तो गाइस अब जल्दी से कमेंट करो कि अब कौन से स्टिकर बनाए जाएं, क्योंकि अब मेरे पास एक और बैट आ चुका है। मुझे कमेंट करो आप कि मेरे पास है ये बैट, इसके लिए बनाओ। बाकी मैं यार अपने आसपास एक दो बंदे ऐसे ढूंढ तो रहा था जिनके पास हो बैट, पर यार खेल ही नहीं रहा कोई यार। अब सब फ्री फायर में लग गए। कुछ भी कह लो यार, कुछ भी लगाते रहो, लेकिन जो लकड़ी को चिपकाने की सबसे तगड़ी चीज़ है ना, वो मुझे फेविकोल ही लगती है भाई। अगर फेविकोल चिपका पा रहा है तो चिपका पा रहा है, वरना तो भगवान जाने। थोड़ा सा टाइम तो देना पड़ता है इसे, लेकिन चिपका ही हो सकता है भाई लकड़ी को अच्छे से। गाइस एकदम रफ तरीके से चिपका रहा हूँ मैं। I hope आपको ये तरीका मेरा थोड़ा सा कैजुअल कैजुअल है, चिपकाने का तरीका थोड़ा सा कैजुअल है बस। गाइस हमारी हत्ती तो एक बार फिर से काम करेगी यार। मुझे तो लग रहा था रिटायर होने का नंबर आ गया इस हत्ती का, लेकिन हत्ती ने कहा no, I am still alive. Guys मेरी इंग्लिश, my God यार, मेरी इंग्लिश बहुत बढ़िया थी दसवीं तक, उसके बाद मैंने हक दिया क्योंकि मुझे मैथ में इंटरेस्ट आ गया था और फिजिक्स में, जिसकी वजह से गाइस मैंने इंग्लिश में हक दिया। ट्वेल्थ का मैथ मैथ भाई साहब, कोई अगर आप में से ट्वेल्थ जिसने कर ली और मैथ से करी है तो बताओ यार कितना मज़ा आया ट्वेल्थ के मैथ को करने में। अब तक का सबसे ज़्यादा गाइस रोमांचक पल था मेरे लिए वो एक साल जिसमें मैंने ट्वेल्थ और इलेवेंथ का, सॉरी दो साल के मैथ की जो है प्रॉब्लम सोल्व करी। ठीक है, तो फिर चिपक गए हो एकदम टॉप। फ्रेंड्स अपना Task वन कंप्लीट हो गया, बैट चिपका दिया हमने, अभी पूरा कोरा है बस इतना, इस वीडियो में तो इतना ही करेंगे, बाकी जल्दी स्टिकर बनाएंगे। तो कौन से स्टिकर बनाने हैं, क्या करना है, तो कमेंट कर दो। चलो यार इसे यहाँ पे सूखने के लिए रख दूँ। फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं अपने अगले Task की तरफ। बहुत ही सिंपल सा है, उसके लिए सामान ढूंढूंगा फिर बनाऊंगा। गैस करो क्या बना रहा हूँ। फिर से यार मुझे यहीं पर देखना पड़ेगा। मुझे चाहिए एक ट्यूब, ये रखी यार गत्ते की ट्यूब। वैसे मैं पेपर का भी रोल बना के बना सकता हूँ, लेकिन अब जब रखी थी तो यार इसे ही यूज़ करूँगा। और हाँ यार, जो भी चीज़ मेरे पास आ जाती है ना, उसे मैं उसकी पूरी लिमिट तक यूज़ करता हूँ, मतलब पूरी लिमिट तक, समझ जाओ। जैसे कि मैं एक एग्जांपल दूँ, थोड़ा सा मुझे अभी दिख गया गाइस, ये सब जो जितनी भी चीज़ें दिख रही हैं ये सब एक तरीके से मेरी मेमोरी टाइप है। तो इसमें यार मुझे ये एक और बैट दिख चुका है। ये मेरा सबसे पहला बैट था जो मैंने लिया था कभी एक टाइम पर, कम से कम यार कौन सी क्लास में लिया होगा मैंने, थर्ड में फोर्थ में, पता नहीं, जब ही लिया था यार। और ये जो है ना मेड इन पाकिस्तान था। इसे भी किसी दिन ठीक करके, इसमें हत्ती तो नहीं लगेगी, वो लगा के जो है ना सही करूँगा। और यार इतनी सारी सब चीज़ें गाइस इकट्ठी कर करके देख रहे हो, छोटे मोटे बोल्ट वोल्ट, मैग्नेट, स्पीकर, सब कुछ यार रखो रहता हूँ, क्योंकि कभी ना कभी कैसे ना तैसे काम आती रहती हैं। यार ये भी मुझे यहीं बनाना पड़ेगा क्योंकि अब लाइट रात आई थी, इन्वर्टर चार्ज हुआ नहीं, तो इस टाइम पे ना लाइट आ रही ना इन्वर्टर चार्ज है, तो क्या कर सकते हैं। तो अब इसे जो है ना इस तरीके से, इस तरीके से 90 डिग्री में मुझे खड़ा करना है। उसके लिए एक स्टैंड बनाना है। अब स्टैंड के लिए चाहिएगा इस ग्लू गन। लेकिन एक मिनट यार, मेरे पास एक और आइडिया है। अपने पास ये बना हुआ स्टैंड तो है ही रखा हुआ, क्यों ना यार इसी में ही इसे रख दें। अब ये ट्यूब ढिल्ली आ रही है तो इसका स्टम्प ही लिया हूँ, काम ही जो करूँ पूरा यही सेट यूज़ कर लेता हूँ। ये रहा भाई अपना यही वाला सेट। तो पूरा अभी गाइस ये अपना डिज़ाइन पूरा बना हुआ मिल गया हमें। अब इसी के अंदर थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करनी है और उसके बाद हमारी चीज़ बन जाएगी जो मैं बनाना चाह रहा हूँ। कुछ आया लेकिन समझ में अभी तक कि क्या बन रहा है, बस जल्दी आने वाला है। चलिए तो भाई करते हैं अपना मॉडिफिकेशन, क्या करना है। सबसे पहले उसके लिए हमें चाहिए गत्ता, एलपी या फिर कोई भी चीज़ चिपकाने के लिए, और आइसक्रीम स्टिक, कार्ड, यो कटिंग नाइफ। बस सबसे पहले गाइस ऊपर की साइड में करना है, इधर करना है। यूजफुल चीज़ बन के तैयार होने वाली है, देखते जाओ। तो इसे कार्डबोर्ड को ऐसे मोड़ के जो है ना, और अगर बड़ा लग रहा है तो थोड़ा सा और छोटा कर दूँ, इस ट्यूब को ही जो काट लूँ, ठीक है, इसे बीच से काट लिया। ले देख के बात इतनी है कि हमें कुछ इस तरीके का पीस चाहिए। अब इसे इसके ऊपर चिपका देना है। सुपर ग्लू से चिपका रहा हूँ मैं, सही है। तो ये ऊपर की साइड में चिपक गया। अब एक अटैचमेंट हमें इस साइड चाहिए, बिल्कुल इसके सामने। वो अटैचमेंट थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग चाहिए, उसके लिए मैंने ये दो आइसक्रीम स्टिक ली हैं और इन, इन्हें जो है ना अपने इस विकेट में कट लगा के लगाऊंगा, ठीक है। तो फिर कट हमारा लग गया। अब इस कट में एक बार अपनी आइसक्रीम स्टिक लगा के देखता हूँ, ठीक तरीके से लग गई ये भी। तो अब यार नीचे वाले अटैचमेंट के लिए बस एक आइसक्रीम स्टिक ऐसा लगानी है, सीधी बात, और एक गत्ते का पीस ऐसा काट के ऐसा चिपकाना है, ठीक है। पहले तो आइसक्रीम स्टिक चिपका दूं और उसके बाद आइसक्रीम स्टिक पे सुपर ग्लू लगा के अपना कार्डबोर्ड का पीस चिपका देते हैं। इसे थोड़ा सा प्रोफेशनल बनाने के लिए इसके अंदर की साइड में ऐसे गोलाकार कट लगा दूं, ताकि वो इसमें इस तरीके से फिट हो जाए। थोड़ा सा सही लगेगा जुड़ा हुआ। तो फ्रेंड्स हमारी जो भी सिस्टम था हमें बनाना था वो बन गया, ठीक है। अब बारी है इसे रिवील करने की कि वो क्या बना है। थ्री टू वन तो फ्रेंड्स ये बन चुका है अपना गेमिंग हेडफोन और कंट्रोलर का स्टैंड ये देख सकते हो अपने पीसी सेटअप के लिए। अब यार मेज पे भी जगह नहीं थी देखो कहीं को रखने को, तो इस वजह से मैंने ये ऊँचा वाला स्टम्प यूज़ करा है कि ताकि साइड में अपना रखो, इधर बैठे रहो, जब जाना हो इधर रख के और चले जाओ। और यार ये जो है ना एक स्टम्प है, तो इसकी भी मैंने जो है ना वीडियो बनाई थी, चैनल पे मिल जाएगी, टेस्ट भी करके देखा था, तो उसे देख लेना और ये किस तरीके से बनाया है वो बना सकते हो। और ये जो है ना पूरा अगर आप स्टैंड की तरह यूज़ करो तो नीचे चिपका देना। तो अपना तो यार एकदम मस्त काम कर रहे हैं, टॉप क्लास। फ्रेंड्स तो अपने दो Task पूरे हो चुके हैं। ये दो Task तो मुझे करनी थे, क्योंकि बैट तो चिपकाना था, क्योंकि यार बैट के एसेसरीज के लिए काफ़ी कमेंट आ रहे हैं, तो किसी वीडियो में बना देंगे स्टिकर और भी चीज़ें। और हेडफोन को रखने में भी दिक्कत हो रही थी बहुत दिन से, तो ये तो पूरे हो गए। अब सोच रहा हूँ यार कि और क्या करूँ, क्योंकि अब स्टूडियो में काम हो सकता था। हाँ लेकिन एक Task और था जो करना था, लेकिन वो भी अब नहीं हो सकता क्योंकि लाइट नहीं है, वो अंदर ही होगा स्टूडियो में। तो अब यार इसी वजह से इस वीडियो को यहीं पे एंड करने का ख्याल आ रहा है, एंड he कर देते हैं। कैसी लगी वीडियो लाइक कर देना अच्छी लगी तो, और कुछ आइडिया वगैरह है तो वो कमेंट में लिख देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, नमस्ते। यार वो आइडिया ये था कि जो हमने ये गणपति जी का सेटअप बनाया था ना, तो उसमें जो ये चिराग था, तो अब इसकी जगह पे मैं एक इलेक्ट्रॉनिक दिया बनाऊं जो कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक तरीके से जले, ऐसा कुछ। वो मैं बनाता इसी वीडियो में, लेकिन अब बहुत अच्छी तरीके से गाइस किसी और वीडियो में जल्दी दिखाऊंगा।